हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। तो क्लास ट्वेल्थ मैथ्स एनसीईआरटी प्रश्नावली सेवन पी पॉइंट टू के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हम आपको समझाने वाले हैं। देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन है लॉजिकल है और यहाँ पर थोड़ा मेथड लंबा पड़ेगा, तो जितना भी हो सकता है आप लोग है ना अंत तक देखते रहना, क्योंकि लंबा होगा लेकिन मेथड है तो करना पड़ेगा। और ये क्वेश्चन मतलब कराऊंगा एक मेथड का एक ही क्वेश्चन कराऊंगा, इसलिए आप मेथड अच्छे से समझते चलना, ठीक है। तो जैसा कि आपको देखे रखा है यहाँ पर अंश और हर में ऊपर घात कम है और नीचे अधिक है, मतलब ये एक उचित भिन्न के रूप में है। जब स्टूडेंट बराबर हो जाता है तो फिर उचित वो नहीं कहलाता। जैसे घात यहाँ भी हो जाता दो और यहाँ भी घात दो हो जाता तो उचित भिन्न नहीं होता। तो जब उचित भिन्न है तो कुछ करने की जरूरत नहीं, सीधे मेथड लगाओ। तो अपन मेथड क्या करते हैं, इसको अपन करते हैं माना जो भी ऊपर रहेगा उसको अपन लिखो, है ना, ऐसा करना, इतना कर लोगे आप। फिर स्टूडेंट करो आप एम एम, इसके बाद जो भी नीचे उसका अवकलन करो, जो भी नीचे है उसका अवकलन करो। इतना मेथड आपको ध्यान रखना है। केवल इसको चेंज करने के लिए सब लंबा प्रोसेस करना पड़ रहा है, ऊपर वाले को केवल चेंज करना है, ठीक है। ऊपर वाले को चेंज करने के लिए इतना लंबा प्रोसेस करना पड़ रहा है। इसके बाद आपको यहां पर लिखना है कुछ नहीं, सीधा एन कर देना है। क्या करना है, एन कर देना है। ये लंबा प्रोसेस कब होगा, जब उचित भिन्न हो, ऊपर घात कम हो नीचे घात अधिक हो, ठीक है ना। तो ये आप इतना कर सकते हैं। इसके बाद आप कर दें तीन एक्स धन एक बराबर हो जाएगा एम, यदि इसका अवकलन करा जाए दो दूना चार एक्स हो जाएगा, इसका अवकलन कर दिया जाए तो माइनस दो धन एन हो जाएगा और यहाँ पर तीन का अवकलन शून्य हो जाएगा, कोई वैल्यू नहीं है। अब यदि x के गुणांक को अलग कर दें और अचर पद को अलग कर दें तो यहाँ पर यदि तीन एक्स धन एक है तो इधर यदि किया जाए तो कितना हो जाएगा फोर एम एक्स, है ना। और स्टूडेंट आपके पास जैसे यहाँ पर एन है और ये माइनस टू एम है, ये अलग कर दिया इसको और इसको अलग कर दिया, x के गुणांक को अलग कर दिया। अब दोनों पदों में यानी दोनों पक्षों में x के समान घातांकों के गुणांक की तुलना करने पर, ठीक है, तो दोनों पक्षों में, कहाँ, दोनों पक्षों में x के समान घातांकों, समान घातों के गुणांकों की तुलना करने पर, गुणांकों की तुलना करने पर, तो इधर पर देखें यदि, जैसे यहाँ पर आप थोड़ा सा इसको समीकरण एक दे सकते हैं, इसको समीकरण दो दे सकते हैं आवश्यकता के अनुसार, या कि इसको दे सकते हैं आप समीकरण जो आपको उचित लगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप समीकरण दे दीजिए। इसके बाद आप यहाँ पर जब तुलना करेंगे तो स्टूडेंट फोर एक्स यानी फोर एम एक्स है तो एक्स का गुणांक यहाँ पर फोर एम है, इधर कितना है तीन है, और इसको आप समीकरण कितना दे देंगे, तीन दे देंगे, ठीक है। इसके बाद आचार पद कितना है, यहाँ पर आचार पद है आपके पास एन माइनस टू एम, इधर अचर पद कितना है एक, इसको आप समीकरण चार दे दो, ठीक है। समीकरण तीन चार इतना हो गया। अब यदि हम समीकरण तीन से देखें, समीकरण तीन से कहाँ से, समीकरण तीन से कितना है, फोर एम इक्वल थ्री, तो एम इक्वल कितना हो जाएगा थ्री बाई फोर। ये एम का मान आया है। एम का मान हम समीकरण चार में रख दें तो एम का मान कहाँ रख दें, एम का मान समीकरण चार में, समीकरण चार में रखने पर तो एन का मान आ जाएगा। तो रख दो, तो एन का मान निकालना है तो n minus two m, m का मान कितना है three by four equal one, two से कट जाएगा टू टू जा फोर। क्लियर, इतना हो गया आपका। एन माइनस तीन बटे दो है बराबर एक। अच्छा ये माइनस उधर जाकर जुड़ जाएगा तो सीधा आपका एन का वैल्यू आने वाला है पाँच बटे दो। यार भाई पक्षांतर करके जोड़ देना, तो ये एम और एन आ गया। अब एन और एन का मान हम इस पर रख सकते हैं, यहाँ पर रख दो चाहे यहाँ पर रख दो, जहाँ पर आपकी इच्छा हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो यदि मैं समीकरण किस पे रख दूं, दो में, समीकरण दो से, कहाँ से, समीकरण दो से, यानी आपके पास कितना था समीकरण दो, टू एक्स प्लस वन था ना, इतना था ना, sorry three x plus one था, इसके जगह आपका आ जाएगा एम है तो एम, एम का मान कितना है आपके पास, एम का मान, एम का मान तीन बटे चार, तीन बटे चार हो जाएगा और फोर एक्स माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद एन का मान कितना है पाँच बटे दो, मतलब इसके जगह इतना हम लिख सकते हैं, ठीक है। या कि हम यहाँ पर डी अपान डी एक्स लगाएंगे, जब डी अपान डी एक्स लगाएंगे स्टूडेंट ध्यान रखिएगा, इसको डी अपान डी एक्स लगाएंगे तो यहाँ पर अपन का क्या हो जाएगा, नीचे वाला पद हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका समीकरण चार के बाद आ गया पाँच, क्लियर। तो इतना हो गया, मतलब तीन एक्स धन एक की जगह हम इतना लिख सकते हैं। आप देख सकते हो कहाँ पे तीन एक्स धन एक है, तो ये तीन एक्स धन एक है, इसके जगह इसको अपन लिख सकते हैं। देख रहे हैं ना, अभी क्वेश्चन अभी कितना आगे तक है, अभी तो ये केवल अरेंजमेंट हो रहा है आपका, ठीक है। तो तब हम कह सकते हैं, तब आई बराबर इसको हम कैसे अरेंज करेंगे, तो आई बराबर अरेंज कर सकते हैं तीन एक्स धन एक की जगह किसको लिखेंगे, तो आपका जो वैल्यू था कितना था, तीन बटे चार, तीन बटे चार फोर एक्स माइनस टू, फिर प्लस फाइव बाई टू, और नीचे वाला जो पद है वो two x square minus two x plus three, और ये डी एक्स तो डी एक्स रहने दो। इतना लंबा प्रोसेस चल रहा है, ठीक है। चलिए आगे अब देखना है, इन दोनों को अलग अलग करना है, अलग अलग करना है स्टूडेंट, ठीक। तो देखिए ये तीन बटे चार हो जाएगा, ऊपर हो गया चार एक्स माइनस दो हो जाएगा, बटे में दो एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स धन तीन, फिर डी एक्स होगा। भले ही ये क्वेश्चन करो लेकिन अच्छे से करना भाई, ठीक है। समय लग रहा है कोई दिक्कत नहीं। इसमें पाँच बटे दो बाहर कर लो, फिर बचेगा एक, यहाँ हो जाएगा दो एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स धन तीन और ये डी एक्स हो गया। अब इसका जो मेथड है मैंने करा चुका है, ऑलरेडी वीडियो बनाया है, है ना, तो इसको मैं कुछ डायरेक्ट करने की कोशिश करूंगा, आप लोग कंफ्यूज मत होना। अब मेरे भाई इसका अवकलन तो ये है ही है, ऑलरेडी है, तो इसको टी मानने की आवश्यकता नहीं है, वाला अक्सर टी मानेंगे तो इसका एक बटे टी मानेंगे तो लाख टी हो जाता है, समझ रहे हैं ना। तो तीन बटे चार कर दी, जब इसको टी मानेंगे तो ये हट जाएगा, समझ रहे ना। अवकलन मैंने पहले पहले ही करा दी, इसका अवकलन ये है, तो इसका अवकलन ये है, तो इसका मतलब ये हो गया कि इसका यदि डायरेक्ट देखा जाए तो ये हो जाएगा लॉग टी करेंगे तो ये two x square minus two x plus three, ये हो गया। इसको अपन क्या करते, टी मानते तो एक बटे टी का लॉग टी होता, तो डायरेक्ट ही कर दिए, है ना, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। अब इनमें से दो कॉमन ले ली तो पाँच बटे चार हो जाएगा, दो कॉमन के बाद यहाँ पर बचेगा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स धन तीन बटे दो और इधर कर दें डी एक्स। इतना क्लियर हो गया। चलिए अब इसको अपन थोड़ा सा ध्यान देंगे। अपन करते क्या है, जैसे यहाँ पर x है तो a square minus two a b बनाना है, है ना, माइनस टू ए बी बनाना है, तो टू ए बी बनाने के लिए यहाँ पर ध्यान रखना, देखिए अरेंज करूंगा, आप चिंता नहीं करना, बहुत इजी लगेगा। इसको आप लिख लो बस two x square minus two x plus three, ठीक, प्लस फाइव बाई फोर। देखिएगा अरेंज करूंगा, अरेंज करूंगा कैसे अरेंज करूंगा, a a square minus two a, अच्छा दो का मल्टीप्लाई कर दिया तो दो का भाग कर दूं। अब यहाँ पर टू ए बी है, अब बी का मान कितना है एक बटे दो, तो प्लस बी स्क्वायर होता है, यानी एक बटे चार को जोड़ दो और एक बटे चार को घटा दो, साथ में जो तीन बटे दो उसको रहने दो और डी एक्स कर दो। ये पिछले प्रश्नावली का क्वेश्चन आ गया, ये पिछले प्रश्नावली का क्वेश्चन है, तो अच्छे से समझ लो। यहाँ तीन बटे चार तो तीन बटे चार लॉग है तो log two x square minus two x plus three हो जाएगा, प्लस फाइव बाई फोर। अब आगे चलो, करते चलो। अब यहां पर जो है ए माइनस यानी एक बटे दो का होल स्क्वायर, क्योंकि a square minus two a b plus b square, इसको जब आप कैलकुलेट करोगे तो कितना आ जाएगा, पांच बटे दो आ जाएगा। कैलकुलेट कर लो एक बार, पांच बटे चार आएगा तो माइनस पांच बटे चार हो गया, डी एक्स हो गया। क्लियर स्टूडेंट, इतना हो गया। एक पक्ष तो आपका सेम उतार ही रहे हो आप, कोई दिक्कत नहीं, इनमें सब में ये पद आता ही रहेगा। तो पांच बटे चार हो गया, इसको टी मानेंगे ना तो ये हट जाएगा। तो एक काम करते हैं, इसको वन अपान इसको पूरा एक्स स्क्वायर मानेंगे और ये हो जाएगा रूट पांच बटे दो का वर्ग, ये हो गया डी एक्स। क्लियर। तो चलो भैया यहां पर देखिए, यहां पे प्लस आएगा, क्या आएगा, प्लस आएगा। X square plus a square का क्या होता है formula, one upon a tan inverse x upon a, तो इसको अपन यदि पूरा को एक्स मानेंगे तो तीन बटे चार लॉग है two x square minus two x plus three Five by four one upon a, a का मान कितना है? रूट पाँच बटे दो, tan inverse x upon a, x का मान एक्स माइनस एक बटे दो अपान ए रूट तीन रूट पाँच बटे दो, ये हो गया प्लस सी। सी क्या है? समाकलन नियतांक है। इसको कैलकुलेट करो, दो से यहाँ कट जाएगा, रूट पाँच से रूट पाँच कटेगा, तीन बटे चार log two x square minus two x plus three. देखिए ये हाफ है तो हाफ कट जाएगा, तो कितना बचेगा? हाफ बचेगा, यहाँ पर दो बचेगा। टेन इनवर्स है, दो का मल्टीप्लाई कर दो टू एक्स माइनस वन बटे दो का दो से कट जाएगा तो रूट पाँच बचेगा प्लस सी, यही आपका आंसर हो गया। तो दस मिनट में एक क्वेश्चन, दस मिनट में आपने पढ़ा एक क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी कराऊंगा, इतने ही लंबे रहेंगे, ध्यान रखना मेरे भाइयों। मेथड का क्वेश्चन करा रहा हूँ, एक मेथड के यदि एक क्वेश्चन करा दिया या कि दो क्वेश्चन करा दिया तो आपसे बनना चाहिए। तो आशा और उम्मीद है कि ये क्वेश्चन आप सिंपल तरीके से कर लोगे। तो चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। तो दूसरा क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर अनुचित भिन्न है, समझ रहे ना, विषम भिन्न जिसको बोला जाता है। एक्स स्क्वायर ऊपर है, एक्स स्क्वायर नीचे भी, घात सम है। तो पहले इसको तो करना क्या पड़ेगा, पहले इसको घात सम बनाना पड़ेगा। मतलब कहने का मतलब ऊपर जो उचित भिन्न बनाएंगे तो ऊपर का घात कम होना चाहिए और नीचे का घात ऊपर होना चाहिए, तभी हम समाकलन कर पाएंगे, नहीं तो इसको समाकलन करना इम्पॉसिबल है। तो अपन करेंगे क्या, इसको अरेंज करना है, कुछ भी जोड़ घटा दो जो आवश्यकता पड़े। जैसे यदि मैं सेम नीचे का ऊपर जोड़ दूं, यानी छः एक्स धन छः एक्स माइनस बारह को जोड़ा, उतना ही क्या करूंगा, घटाऊंगा। जितना जोड़ दिया प्लस कर दिया उतना ही घटाऊंगा, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि प्लस माइनस कैंसिल हो जाता है। X square plus six x minus twelve है और ये डी एक्स है। इतना क्लियर है। अब करेंगे क्या, इनको अलग कर देंगे, इस पूरे को और इस पूरे को अलग करेंगे तो कितना बचेगा देख लीजिए आप लोग। X square plus six x minus twelve है, बटे में हो जाएगा x square plus six x minus twelve है, ये डी एक्स हो जाएगा, फिर माइनस कर दो, फिर यहाँ पे सिक्स एक्स माइनस ट्वेल्व है divide by x square plus six x minus twelve है और ये डी एक्स है। देखो पूरा का पूरा कट रहा है, ये पूरा का पूरा क्या है, कट रहा है। तो यहाँ पर केवल एक ही बचेगा, कितना बचेगा, एक डी एक्स और माइनस है, ये आपका हो गया six x minus twelve upon x square plus six x minus twelve d x हो गया। अब ये प्रोसेस पुराना आ गया, ये प्रोसेस पुराना आ गया, पिछले क्वेश्चन जैसे आ गया, देख सकते हैं आप लोग। यहां से फिर हम इसको क्या करेंगे, कोशिश करेंगे कि अलग हो जाए, तो फिर तरीका बदलेंगे, पुराना ही मेथड। अब दूसरा मेथड तो करना नहीं है इसका, तो आप क्या कर दें कि इसको कर दें, एक का हो जाएगा x है ना समाकलन, और इसको मान लो I one है ना, इसको हमने क्या मान लिया I one. तो I one को अलग से लिखते हैं, I one बराबर क्या माना आपने, समाकलन सिक्स एक्स और minus twelve upon x square plus six x minus twelve, ये डी एक्स है।
वही मेथड लगाना है। हालांकि यहाँ पे लॉजिक लगाकर दूसरा मेथड भी प्रयोग कर सकता हूँ, कम समय में हल कर सकता हूँ, लेकिन आपको उसी मेथड का प्रयोग करना है ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो सके। तो देखिएगा, इसको आप समीकरण एक दे दें और यहाँ से शुरू करें, समीकरण दो दे दें। तो यहाँ पर अपन ने क्या कहा था, जो ऊपर वाला उसको तुलना करो, एम लगाओ, डी अपान डी एक्स अवकलन नीचे वाले को करो और फिर क्या करो भैया, एन लिख दो। फिर करना क्या, अवकलन कर दो। तो यहाँ पर सिक्स एक्स माइनस ट्वेल्व रहेगा ही, अवकलन कर दो तो टू एक्स हो जाएगा प्लस सिक्स हो जाएगा, तो यहाँ पर प्लस एन हो जाएगा। ठीक है, यदि हम इसको गुणा कर दें तो six x minus twelve two m x आ जाएगा plus six m plus n, इसको अलग कर दिया हमने और इसको दे दिया समीकरण तीन। जितनी आवश्यकता पड़ेगी समीकरण की उतनी ही देनी पड़ेगी। ठीक है, चलिए करते चलो भैया। दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में x की घात, x की घात के गुणांकों की तुलना करने पर यहाँ पर देखो x और x है, टू एम बराबर सिक्स, इसको आप समीकरण चार दे दो। ठीक है, और इसके बाद यहाँ पर six m plus n minus twelve, ये समीकरण आपका पाँच हो गया। अब समीकरण चार से देखो, यहाँ पर कितना two m equal six, m equal six by two आ गया थ्री, तो एम बराबर कितना भैया, एम बराबर थ्री, मतलब एम बराबर तीन आ गया। एम का मान आप कहाँ रख दो, समीकरण पाँच में रख दो। जब समीकरण पाँच में रखोगे तो एन का मान आ जाएगा। तो चलिए रख दीजिए एम का मान समीकरण पाँच में रखने पर, समीकरण पाँच कितना आपके पास, कितना है सिक्स एम प्लस एन, तो six into three plus n equal minus twelve, तो छत्रिक अठारह हो जाएगा, प्लस एन बराबर माइनस बारह, तो एन बराबर कितना हो जाएगा, इधर जाकर जोड़ दो तो एन बराबर हो जाएगा अठारह जाके जुड़ेगा तो लेकिन माइनस में ही हो जाएगा, माइनस बारह माइनस अठारह तो आ जाएगा आपका आठ दो दस, दस दो बीस एक तीस, है ना, मतलब आपका आ चुका है माइनस तीस। ये किसका वैल्यू आया आपका, एन का मान आया। अब इस एम और एन के मान को हम कहाँ रख देंगे, यहाँ पर रख देंगे। ये जो समीकरण तीन आया ना आपका, या कि समीकरण यहाँ पर आप इसके ऊपर रख दो, इस यहाँ पे रखो, ठीक है। तो यहाँ पर m का मान रख दो और n का मान रख दो। तो अब आपके पास आएगा यहाँ पर, ध्यान दीजिएगा, तो कहाँ पे रखना है, यहाँ पे रखना है, इस पे रखना। तो अब आपका यदि देखा जाए तो six x minus twelve equal m का मान कितना आया, तो एम का मान आया तीन, तो तीन दो एक्स धन छः और माइनस तीस हो गया। इतना क्लियर। अब इसको डायरेक्ट भी कर सकते थे, लेकिन ये प्रोसेस है, यदि आप एक ही मेथड से पढ़ोगे ना तो आपको बार बार परेशानी नहीं होगी। लेकिन यदि आप जोड़ घटाकर मैं अभी यदि बता देता इसी को दूसरे मेथड से तो आप प्रॉब्लम में चल जाते, ठीक है। तो चलिए I one बराबर हल करते हैं। तो I one बराबर हो जाएगा आपका ऊपर का कितना रख देंगे, तीन दो एक्स धन छः माइनस तीस बटे नीचे कितना था, नीचे था एक्स स्क्वायर धन छः एक्स माइनस बारह डी एक्स। इसको करते चलो, प्रोसेस करते चलो, तो I one बराबर आपका आया, अलग अलग करेंगे तो तीन बाहर हो जाएगा, दो एक्स धन छः बटे एक्स स्क्वायर धन छः एक्स माइनस बारह डी एक्स, ठीक है, माइनस तीस बाहर ले लो तो कितना बचेगा, एक बटे एक्स स्क्वायर धन छः एक्स धन सॉरी सॉरी माइनस बारह डी एक्स हो जाएगा। अब इसको मैंने कहा ना, इसको टी मानूंगा तो ये हट जाएगा, तो एक बटे टी का लॉग टी। अब इस प्रोसीजर में आपको सीधा कुछ नहीं करना है, लॉग टी कर देना है, x square plus six x minus twelve, और ये आपका डी एक्स हट ही जाएगा। अच्छा, इसको अब अरेंज करना पड़ेगा, तो देखिएगा थोड़ा सा इसमें लंबा प्रोसेस होगा। ए स्क्वायर तो ए स्क्वायर रहने दो, two A B, two A का मान एक्स, बी का मान तीन। अच्छा कहाँ से तीन आ गया, तीन दूना छः है ना। अब हमको पता होना चाहिए बी स्क्वायर होना चाहिए, तो जितना हमने जोड़ा उतना हमने घटाया। ये कहाँ से आ गया भैया, तो तीन है ना, तो तीन तरकाई नौ चाहिए, इसलिए हमने नौ जोड़ा नौ घटा दिया, यहाँ पे माइनस बारह तो रहने दो और डी एक्स, ठीक, इतना हो गया। ये I one आ रहा भैया, थ्री लॉग है आपके पास, यहाँ पर x square plus six x minus twelve है, माइनस तीस है, एक बटी ए प्लस बी का होल स्क्वायर मतलब एक्स धन तीन का स्क्वायर, और इसको जोड़ दो तो बारह, बारह और नौ इक्कीस हो जाता है। इसको रूट इक्कीस करके वर्ग करके अपन फार्मूला लगा देंगे। I one बराबर तीन लॉग एक्स स्क्वायर धन छः एक्स माइनस बारह माइनस तीन कर दो। अच्छा इसको सूत्र में सेट करेंगे, इसको x पूरे को मानेंगे और इसको a या b कुछ भी मान लो, तो रूट इक्कीस का वर्ग x square minus a square का फार्मूला लगा दो लॉग प्रॉपर्टी से, ठीक है। किस प्रॉपर्टी से भैया, लॉग प्रॉपर्टी से। तो three log x square plus six x minus twelve minus thirty, सूत्र क्या होता है, one upon two a, one upon two a Log x minus ए मतलब x धन तीन माइनस रूट इक्कीस, फिर x धन x, x धन तीन धन रूट इक्कीस, डायरेक्ट कर दिया भैया, प्लस सी क्या हो जाएगा, सी कहाँ लास्ट में सी मानेंगे जहां समीकरण एक में रखेंगे। अभी तो I one का मान आया, I one का मान आया है, इसको यदि और अरेंज करना चाहते हो तो पंद्रह दूना तीस होता है। तो चलिए I one बराबर एक्चुअल में वैल्यू कितना, three log x square plus six x minus twelve minus पंद्रह बटे रूट इक्कीस, ये हो जाएगा log x plus three minus root इक्कीस upon x plus three plus root इक्कीस हो गया। ये हो गया क्लियर इतना। चलिए इतना कंप्लीट हो गया भैया। अब I one का मान आई पे रखो, कहाँ तक किया था अपन ने, चलो देखते हैं कहाँ पे है। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो समीकरण एक जो दिख रहा है, समीकरण एक पे रखने पर, तो समीकरण एक पे रखेंगे तो आपका टोटल I का वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, तो समीकरण एक में मान रखने पर, समीकरण एक में मान रखने पर रख दो भैया, कितना हो जाएगा, I one, I one का मान रखेंगे तो I equal कितना हो जाएगा, यहाँ पर x है तो x रह दो, माइनस माइनस तो चिन्ह तो बदल जाएगा, तो three log x square plus six x minus twelve, और यहाँ पे माइनस है तो प्लस हो जाएगा पंद्रह बटे रूट इक्कीस log x plus three minus root इक्कीस upon x plus three plus root इक्कीस प्लस सी, ये समाकलन नियतांक। तो दो ही क्वेश्चन आज हो पाएंगे और दो टाइप के क्वेश्चन मैंने करा दिए। देखिए लंबी प्रोसीजर है भैया, लंबे पदों में हल होते हैं, तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखा करो और अच्छे से सवाल को सॉल्व करो। तो ये छोटा सा वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, दोस्तों के साथ शेयर कर देना, नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।